प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को हम सिखाने वाले हैं कि अभाज्य गुणनखंड कैसे निकाला जाता है। तो देखिए दोस्तों, अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अभाज्य गुणनखंड का मतलब पता होना चाहिए कि अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या होता है। तो आपको हम बतला दें कि अभाज्य गुणनखंड को अंग्रेजी में prime factorization कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आप लोगों को बतलाते हैं कि अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या होता है। तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब होता है, मान लीजिए कोई संख्या यदि आपको दे दिया है, जैसे में हम यहाँ पर एक संख्या लिए हुए हैं जो संख्या है 625। तो मान लीजिए हम इस संख्या को हम abhajya sankhya से पूरी तरह से कटा देंगे और जिस जिस हम abhajya sankhya से कटाए हुए रहेंगे और उस संख्या को यहाँ पर हम गुणा के रूप में लिख देंगे और यहाँ पर जिस जिस संख्या को गुणा के रूप में लिखेंगे इसको ही हम इस संख्या का अभाज्य गुणनखंड कहेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम 625 का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं और निकालते हुए प्रॉपर आप लोगों को सिखलाते हैं कि आप लोग कैसे बहुत ही आसानी से कोई भी संख्या को अभाज्य गुणनखंड उसका निकाल सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों को कोशिश करना है कि सबसे छोटी संख्या से, मतलब जब जो सबसे छोटी abhajya sankhya होगी उससे कटाना है और उससे देखना है कि उससे बड़ी abhajya sankhya जो है उससे अब कटाएंगे। देखिए, आप लोगों की यहाँ पर एक गलती नहीं करना है कि आप लोग भाज्य संख्या से कटा दीजिएगा, सिर्फ abhajya sankhya से देखना है। तो जैसे में आप लोग जानते होंगे कि सबसे छोटी abhajya sankhya 2 होती है, तो 625 तो 2 से नहीं कट सकता है। तो अब देखेंगे 3 से कट सकता है, तो देखिए 3 से भी नहीं कट सकता है। देखिए यहाँ पर यह गलती आप लोग पुनः मत कीजिएगा कि देखिएगा 4 से कटेगा कि नहीं, क्योंकि 4 जो है वो भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या से हम लोगों को नहीं कटाना है क्योंकि अभाज्य गुणनखंड निकालना है। तो अब देखेंगे कि यह 5 से कटेगा कि नहीं, तो 625 जो है वो 5 से कट जाएगा। तो अब हम 625 को 5 से कटाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पर कटाते हैं और कटाकर आप लोगों को सिखलाते हैं। तो देखिए 625 को जब हम 5 से कटाएंगे तो देखिए 5 इकाई 5 ले जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर तो है 6, तो 5 इकाई 5 हम जो ले गए तो देखिए 6 में ले 5 को घटाएंगे तो 1 उतरेगा। अब देखिए ऊपर ले ऊपर ले उतरेगा 2, तो 1 और 2 मिलकर हो गया 12। तो देखिए अब क्या करेंगे, 5 दूना 10 ले जाएंगे, तो 12 में ले जब 10 को घटाएंगे तो नीचे बचेगा कितना, 2, और ऊपर ले उतारेंगे 5, तो 2 और 5 मिलकर कितना हो गया 25, तो पाँच छः पच्चीस यानी पूरी तरह से कट गया। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, जिस तरह से हम यहाँ पर कटाते हुए चल रहे हैं सेम उसी तरह से आपको भी कटाते हुए चलना है, यानी कि इस तरह कटाते हुए आप लोगों को सीख लेना है, क्योंकि इस तरह से आप लोग कटाते हुए सीख लीजिएगा ना तो कोई भी अभाज्य गुणनखंड बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी आप लोग बना सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पर देखिए आ गया 125, तो अब देखिए पुनः हम इसे 5 से कटाते हैं क्योंकि यह अभी 5 से कटेगा, तो 5 दूना 10, तो देखिए 12 में ले जब 10 जाएगा तो नीचे बच जाएगा 2, तो ऊपर ले उतरेगा 5, तो कितना हो गया 25, तो पाँच पच्चीस।
अब देखिए 25 को पुनः हम 5 से कटा देंगे, तो 25 को जब हम 5 से कटाएंगे तो यह 5 बार में कट जाएगा, क्योंकि 5 के पहाड़ा में 5 बार में 25 आता है। अब चलिए, अब देखिए इस 5 को 5 से कटा देंगे तो यह कितना बार में कट गया, एक बार में। तो देखिए जो यह 625 था पूरी तरह से देखिए 5 से कट गया, मतलब सिर्फ अभाज्य संख्या से यहाँ पर कट गया। और देखिए अब यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लोग इस तरह से लिखिएगा 625। अब देखिए बराबर का चिन्ह दीजिएगा और जिस जिस अभाज्य संख्या से आप लोग कटाए हुए रहिएगा ना उसको आप लोग यहाँ पर गुणा के रूप में लिख दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर सिर्फ देखिए 5 से कटाए हुए हैं, क्योंकि 5 से ही यह कट गया तो हम इसलिए 5 से कटा दिए। तो हम यह इसको क्या करेंगे, इस सभी 5 को इसके गुणा में यहाँ पर लिख देंगे। तो देखिए कौ गो 5 है गिनेंगे, 1 2 3 4, 4 गो 5 है, तो गुणा के रूप में लिखेंगे 5 गुणे 5 गुणे 5। और देखिए एक और 5 आया है तो उसको भी लिख देंगे, यानी 4 गो 5 हम यहाँ पर टोटल लिख चुके हैं। अब देखिए अब क्या करेंगे, इसको अब कुछ इस तरह से सजा कर लिख देंगे। इसको तो 625 यहाँ पर लिख देंगे, 625 बराबर देखिए 1 2 3 4, 4 गो 5 है ना, तो हम लिखेंगे 5 के पावर 4। तो ये मान लीजिए घातांकीय रूप में हो गया, तो 625 का अभाज्य गुणनखंड यही हुआ और यह भी अभाज्य गुणनखंड एक्चुअल में यही अभाज्य गुणनखंड है 625 का, 5 गुणे 5 गुणे 5 गुणे 5। अब चलिए, तो इस तरह से अभाज्य गुणनखंड आप लोग भी बहुत ही आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं। तो I hope इस वीडियो में आप लोग अभाज्य गुणनखंड निकालने का पूरा कॉन्सेप्ट सीख गए होंगे।